असलावलेकुम आज मैं बनाने वाली हूँ हरी चेकनी और लाल चेकनी ये चेकनी धोसे के साथ, मेंदू अरे के साथ और इकली के साथ खाई जाती है तो आईए देखते हैं ये चेकनी मेरी इक्तायल में कैसे बनाते हैं सबसे पहले मैं आप लोगों को नारियल की हरी चेकनी के मसाले बता देती हूँ इसमें हमें क्या-क्या लगेगा तो ये जो मैंने चनी की दाल ली हूँ ये भुजी वी चनी की दाल है इसे फुटाने भी बोलते है एक आदा वाटी नारियल ये गिल्ला नारियल है और ये मैंने दस से बारा लसुन की कलिया ली हूँ ये मैंने थोरी सी अदरक ली हूँ यानि एक चवताई मैंने अदरक ली हूँ ये मैंने छे से साथ हरी मिर्च ली हूँ हरी मिर्च आप अपने अंदास से भी ले सकते हैं कम या ज्यादा और ये मैंने थोड़ असा हरा धनिया लिएं और पचास गिराम मैंने ये पुटाने लिएं यानि चनी की भुजीवी डाल नारियल को हम घस लेंगे मैं जब भी चनी बनाती हूँ तो इसी तरह से घस के रालती हूँ तो आप लोग कटिंग करके भी दाल सकते हैं इन सबको एक मिकसर के जार में दालेंगे और इसे अच्छी तरह से पीच लेंगे थोड़ा सा नमक भी दालेंगे पताती हुमें आप लोगों को नमक दालने के समय नमक अपने अंदाज से दाली आप थोड़ा सा पानी दालेंगे यह हमारी हरी चेकनी रेडी हो चुकी है अभी हम इसका तरका तयार करते हैं एक बर्तन में मैं एक चमच तेल डालूँगी यह छोटा चमच से डाल रही हूं मैं थोड असा और दालेंगे तेल कम लग रहा है थोड इसी राई डालेंगे थोड असा करी पता डालेंगे एक सुपकी लाली में रिच डालेंगे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे यह हमारी हरी चेकनी रेडी हो चुकी है अभी हम नारियल की लाल चेकनी रेरी करते उसके लिए हमें क्या-क्या सामन लगेगा मैं आप लोगों को बताती हूं तो यह मैंने गिल्ला नारियल ली हूं एक आदा आदा वाटी यह मैंने चने की दाल ली हूं भुजी वी इसे फुटाने भी बोलते हैं यह मैंने पचास की राम से भी कम ली हूं दस से बारा मैंने लसुन की कली ली हूं इसे साफ करके आदा तुकरा मैंने अदरक ली हूं इस तरह से बारी कटिंग करके और मैंने चार लाल मिर्च ली हूं सूकी वाली और यह मैंने यह मैंने एक चमच जीरा ली हूं अभी हम नादियल को घस लेंगे, सेम उसी तरह हम नादियल को घसेंगे, जैसे मैंने पहले घसी दी नादियल को घस लेंगे इन सब को अच्छी तरह से ऐसे मिक्स कर लेंगे और एक मिक्सर के जार में डाल के इसे भी अच्छे से पीस लेंगे नमक अपने अंदार से डालिए ये हमारी लाल चेकनी भी रेरी हो चुकिए मैंने इसमें थोड़ असा पानी डाली थी ये देखे हमारी लाल चेकनी रेरी हो चुकिए अभी हम इसका बगार रेरी करते हैं एक बरकद में थोड़ असा तेल डालेंगे तो इसी राय डालेंगे एक सुख्की लाल मि्च डालेंगे यह इसमें ऐसे अच्छी तरद से मिक्स कर लेंगे यह हमारी लाल चेकनी भी रेडी होचुके हमारी हरी चेकनी और लाल चेकनी रेड़ी हो चुकी है आज आओ खाने के लिए इस तरह की अच्छी अच्छी रेसिपी की वीडियो देखने के लिए मुझे यूटूब पे फॉलो करो, लाइक करो और शेर करो और अच्छी अच्छी कामेंड भेजो अल्ला हाफीज, दौा में यादे लगनाओ